So hey everyone, this is kd kunal and this is the Honda City. ये इसका एस वी वेरिएंट है, सबसे बेस मॉडल जिसे आप कह सकते हो। एंड इसमें भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। एंड ये 2024 वाला वेरिएंट है, इसमें कुछ आपको अपडेट देखने को मिलेंगे, जैसे कि इसमें आप आपके 6 नंबर ऑफ एयरबैग्स आ जाते हैं। तो उसके लिए थोड़ा बहुत प्राइसिंग रेंज इसकी जो है थोड़ी सी बड़ी है, बट वो आपकी टोटली वर्थ इट है, क्योंकि इसमें भाई सेफ्टी फीचर्स ज़्यादा बढ़ चुके हैं। कुछ ज़्यादा प्राइस इंक्रीज़ नहीं हुआ है, बट थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हुआ है। पहले ये करीब करीब साढ़े तेरह लाख या कह सकते हैं पौने चौदह लाख तक देखने को मिलता था। एंड अब जी आपको ग्वालियर सिटी में ऑन रोड पड़ने वाला है 14.8 लाख तक था। एंड अगर बात करें इसकी की की तो कुछ इस तरीके की देखने को मिलेगी। भाई बेस मॉडल से ही आपको ये रिमोट की ऑफर करी जाती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाती है। एंड इसका ex showroom price 12.8 lakh होने वाला है। बोनेट इसका स्लोपी सा रहने वाला है। फ्रंट ग्रिल आपको वही देखने को मिलेगी, एकदम सिमिलर जैसी पहले आती थी, बट आपको ये ग्रिल ना काफ़ी शानदार इसलिए लगती है क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छा क्रोम ट्रीटमेंट यूज़ हुआ है। एंड प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, हेलोजन में ही है। यहाँ पे ऊपर डी आर एल्स भी देखने को मिल जाएंगे आपको, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है बेस मॉडल के अकॉर्डिंग। यहाँ पे ग्रिल मैट ब्लैक में आपको मिलने वाली है, सेंटर में होंडा का लोगो देखने को मिल जाता है। यहाँ पे फॉग लैम्प्स के लिए प्लेसमेंट दे दी जाती है, बट फॉग लैम्प्स नहीं दिए जाते। और वैसे भी इस सेडान में फॉग लैम्प्स की इतनी नीड नहीं है, क्योंकि इसके जो हेडलैम्प्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा नीचे हो जाते हैं। यहाँ पे ये शार्प लुक देने की कोशिश करी गई है नीचे लोअर बम्पर पे, एंड काफ़ी बढ़िया लगती है ये गाड़ी पर्सनली मुझे। एंड भाई इतनी रेंज में और क्या ही मिलता है, ये रिमोट की मिल जाती है। एंड अंदर जो फीचर मिलते हैं ना वो भी नेक्स्ट लेवल मिलते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे वाइपर्स देख सकते हो आप। एंड साइड से मैं बात करूँ तो भाई गाड़ी एक नंबर लगती है। O R V Ms body colour आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 165 एम एम का देखने को मिलने वाला है। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो 15 इंचेस का स्टील रिम व्हील ऑफर कर दिया जाता है, ये देख सकते हो, यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हो 185 60 R 15 and 5.3 metres का टर्निंग रेडियस मिलता है। यहाँ पे बी पिलर आपको ब्लैक में मिलता है, बाकी के आपको जो सारे के सारे जो पिलर्स हैं वो वाइट में मिलने वाले हैं। एंड डोर को मैं ओपन करके बात करूँ एक सेकेंड भाई, ये देखो अंदर आपको बीज एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिलने वाला है। काफ़ी बढ़िया कॉम्बिनेशन है क्योंकि ये बीज कलर काफ़ी लग्जरियस फील आपको दे देता है गाड़ी में, चाहे कोई भी हो। यहाँ पे बॉटल होल्डर एंड स्पीकर की पोजीशन आपको देखने को मिल जाती है, बढ़िया लगती है काफ़ी। गाड़ी का व्हील बेस छब्बीस सौ एम एम का है। एंड यहाँ पे डैशबोर्ड पे एयरबैग की बेसिंग मिल जाती है, piano black treatment, beige colour and glove box का साइज़ भी काफ़ी ठीक ठाक आपको देखने को मिलने वाला है। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ें हैं गाड़ी में। बाकी ये को ड्राइवर साइड सीट जो है आप एडजस्ट कर सकते हो, मतलब स्लाइड कर सकते हो। बाकी हाइट एडजस्टेबल ये वाली सीट आपको नहीं मिलती है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर इस गाड़ी में बात करें तो वहाँ पे आपको 40 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। एंड 17.8 के एम पी एल का आपको माइलेज क्लेम करती है कंपनी। तो पेट्रोल के साथ ये माइलेज है, डीजल में ये नहीं आती, पहले आती थी।
बाकी ये देख सकते हो यार कितना बढ़िया इसका रियर लुक है। यहाँ पे आपको डिफोगर्स बेस मॉडल से ही मिल जाते हैं and high mount stop lamp देखने को मिल जाता है। ऊपर एक शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ये एलईडी टेल लाइट्स मिलती हैं जो कि बहुत बढ़िया लगती हैं। एंड यहाँ पे हेलोजन मतलब रिवर्स लाइट वगैरह, सिटी की बेजिंग, होंडा की बेजिंग, आईवी टेक की बेजिंग, ये सारी की सारी वेजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। एंड ये है इसका बूट स्पेस, भाई बहुत ज़्यादा बढ़िया आपको इसमें बूट स्पेस मिलता है। 506 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है, आप खुद देख सकते हो। काफ़ी ज़्यादा वाइड है एंड डीप भी काफ़ी ज़्यादा है। नीचे आपको स्टील रिम में ही इसके जो है स्पेयर व्हील मिलने वाला है, तो ये भी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पे आपको लगेज लैम्प मिल जाता है बेस मॉडल से ही। ऊपर मैं बात करूँ टेल गेट पर पूरा कवरिंग की गई है, अच्छी बात है क्योंकि बहुत सी गाड़ियों में कवरिंग नहीं मिलती है, इसमें मिल जाती है। एंड पीछे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है बेस मॉडल से ही। तो मतलब बेस मॉडल में ना बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो कि नहीं मिलती, बट इसमें आपको सारी की सारी चीज़ें जो है मिल जाती हैं। पीछे जो लोअर बम्पर है उस पर आपको ब्लैकिश मतलब मटेरियल भी यूज़ देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर तो नहीं मिलता, बट आपको एक फिजिकली की इंसर्ट कर सकते हो इसमें। एंड इसके डोर को मैं ओपन करके बात करूँ तो ये देखो भाई, यहाँ पे भी आपको सेम कलर कॉम्बिनेशन आपको मिलने वाला है। यहाँ पे बीज एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन, सारे के सारे पावर विंडोज़ आपको देखने को मिलने वाले हैं। ये देख रहे हो आप, सारे power windows and window lock unlock का बटन। एंड यहाँ पे आपको जो ओ मिलते हैं ना वो भी फोल्डेबल मिल जाते हैं, प्लस एडजस्ट आप इसको यहीं से बैठे बैठे कर सकते हो। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ें हैं इस वेरिएंट के अकॉर्डिंग। मतलब आपको टॉप मॉडल में जाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको एक बेसिक नीड है ऐसी गाड़ी की। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी हाइट एडजस्टेबल सीट, ये भी बढ़िया बात है, बट आपको मैनुअल ही करनी पड़ेगी। बाकी ये है आपका मैनुअल वेरिएंट। तो तीनों के तीनों पेडल्स भी देखने को मिल जाते हैं। एंड यहाँ से आप फ्यूल के कैप को ओपन कर सकते हो एंड बोनेट को यहाँ से ओपन कर सकते हो। और मैं बात करूँ यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाएगा, हेडलैम्प लेवलर यहाँ पे दिया गया है, तो बढ़िया है। बैठ के मैं बात करूँ तो देखो Honda city पहले भी काफ़ी पॉपुलर है, मतलब बढ़िया एकदम कंफर्टेबल राइड के लिए। और बंद करते हैं भाई इसके डोर को। और ये है इसका इंटीरियर, एक सेकंड में ऑन करूँ भाई। इसमें आपको पता है post engine start stop button मिलता है यार बेस मॉडल में। और क्या क्या लोगे मतलब यार होंडा से, ये बेस मॉडल है इसका। और ये देखो क्या मस्त कलर कॉम्बिनेशन एकदम देखने को मिल जाते हैं इसमें। एक सेकंड, इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखो यार, ये देख रहे हो आप कितना बढ़िया है। एट थाउजेंड तक आपको इसमें R P M marking and two twenty तक स्पीड मार्किंग देखने को मिल जाती है। एंड जो सीट बेल्ट के अलर्ट है ना, देख रहे हो आप पूरे के पूरे, मतलब पांचों के पांचों सीट बेल्ट्स के अलर्ट मिल जाते हैं, सिक्स नंबर ऑफ एयरबैग्स मिल जाते हैं गाड़ी में। तो बढ़िया फीचर्स इसमें ऐड ऑन हुए हैं। यहाँ पे इंफोटेनमेंट के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं एंड कुछ एमआईडी के कंट्रोल्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगे स्टीयरिंग व्हील पे।
एंड स्टीयरिंग व्हील भी आपका काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में, देख रहे हो आप सिल्वर ट्रीटमेंट भी मिल जाता है स्टीयरिंग व्हील पे, तो मतलब काफ़ी सही देखने में लगता है। यहाँ पे आपको वाइपर्स के कंट्रोल्स एंड यहाँ पे आपको लाइट्स के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी एडजस्टमेंट टिल्ट प्लस टेलीस्कोपिक, भाई बहुत एडजस्टमेंट के साथ आता है। मतलब कई कई गाड़ियाँ ऐसी हैं जिसमें टॉप मॉडल में भी टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं आता, बट इसमें आता है। क्रूज़ कंट्रोल्स भी गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं भाई जो इस गाड़ी में बहुत अच्छी दी गई हैं, मतलब इस वेरिएंट के अकॉर्डिंग बहुत बढ़िया चीज़ें मिल जाती हैं। आपको राइट साइड कोई भी कंट्रोल्स नहीं मिलते स्टीयरिंग व्हील पे, पर लेफ्ट साइड आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और अगर बात करूँ यहाँ पे तो आपको मिरर मिल जाता है भाई, बेस वेरिएंट में आपको वैनिटी मिरर देखने को मिल जाएगा ड्राइवर साइड। यहाँ पे आप डे नाइट मैनुअल एडजस्ट कर सकते हैं I R V M. And यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको एक मिरर दे दिया जाता है। एंड अब बात कर लेते हैं भाई इसके इंफोटेनमेंट की। तो यहाँ पे आपको एट इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट मिल जाता है, जिसमें आपको Android Auto and Apple CarPlay मिल जाता है, बट वो आपको वायर्ड मिलता है, मतलब वायर के थ्रू चलता है। ये पीछे वाला इसका कैमरा है, इसकी क्वालिटी आप चेकआउट कर सकते हो, बढ़िया है। मतलब तीन तीन व्यू आपको दे देता है, मतलब एक बिल्कुल नीचे वाला, एक सामने एंड एक उससे थोड़ा जूम में आपको दे देगा। एट नंबर ऑफ़ स्पीकर्स आपको इसके टॉप मॉडल में देखने को मिलते हैं एंड इसमें आपको लगभग लगभग चार तो मिल ही जाते हैं। और मैं बात करूँ तो भाई काफ़ी सही है ये गाड़ी, मतलब बहुत सही आपको व्हीकल है। एंड यहाँ पे देख रहे हो आपको ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है, बेस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है भाई, ये देख रहे हो यहाँ पे। एंड तीन तीन नॉब देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे चार्जिंग वगैरह पोर्ट्स आउटलेट आपको देखने को मिल जाएंगे, दो दो cup holders and six speed manual gear box आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेंटर कंसोल बढ़िया लगता है, यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिलता है मैनुअली एंड आर्मरेस्ट जो है वो स्लाइडेबल तो नहीं है बट डीप काफ़ी है, मतलब अच्छा खासा स्पेस आपको इसमें भी देखने को मिल जाता है। और अगर मैं बात करूँ ऊपर, एक सेकेंड, यहाँ पे एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिल जाएंगे, आगे वाले पीछे वाले नहीं मिलते हैं। बीच में आपको एक लाइट मिल जाती है। एंड भाई चलते हैं पीछे और बात कर लेंगे अभी इसके सेकंड रो के स्पेस के बारे में। बट यार ये देखो इसमें थीम भी बिल्कुल टॉप मॉडल वाली आती है। इसका जो इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है ना, उस पर एकदम टॉप मॉडल वाली थीम आती है, वही रेड कलर का मतलब जो एलिमिनेशन बन के आता है, बहुत बढ़िया लगता है। एंड ये है इसका रेयर डोर, यहाँ पे भी आपको बीच ब्लैक का कॉम्बिनेशन यहाँ पे देख रहे हो। ये सॉफ्ट टच पावर विंडो का कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा। इंटीरियर के डोर हैंडल्स ज़रूर से ब्लैक में है बट ठीक है। यहाँ पे स्पीकर की पोजीशन एंड बोतल होल्डर आपको देखने को मिल जाएगी। मैं बैठ के बात करूँ तो भाई सो कंफर्टेबल, मतलब आप खुद देखो नी रूम कितना ज़्यादा बढ़िया है। एंड अंडर हाई सपोर्ट भी काफ़ी बढ़िया हो जाता है क्योंकि पीछे वाली सीट जो है वो काफ़ी ज़्यादा चौड़ी आपको देखने को मिल जाती है। पीछे एक आर्मरेस्ट मिल जाएगा विद टू कप होल्डर्स, तो बढ़िया एकदम अच्छी फील आपको दे देगा, बढ़िया लग्जरियस। एंड पीछे आपको ये देख रहे हो मतलब स्पेस बढ़िया है, अच्छा सामान कुछ रख सकते हो आप। पीछे आपको एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं इस वेरिएंट में, तो ये बहुत बढ़िया बात है। बाकी नीचे दो दो पावर आउटलेट भी देखने को मिल जाते हैं। एक सेकंड में खोल के दिखा देता हूँ यार, ये देखो भाई दो दो हैं।
गाड़ी की जो विड्थ मिलती है ना वो टोटल आपको सत्रह सौ अड़तालीस एम एम की मिल जाती है। एंड पीछे से कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है आपको Honda city का बेस वेरिएंट। मतलब लगता नहीं है कि यार ये बेस वेरिएंट में अपन बैठे हुए हैं। बहुत बढ़िया गाड़ी है। गाड़ी की लेंथ जो मिलती है वो आपको 4574 एम एम की मिल जाती है। एंड अब दिखा देता हूँ मैं इसका इंजन। इसमें आपको 1.5 लीटर्स का फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है, जिसको होंडा 1.5 iVTEC with VTC engine बोलता है, जो कि पेट्रोल इंजन है। ये आपका मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ है, जिसमें आपको माइलेज 17.8 की मिलने वाली है। एंड पावर की मैं बात करूँ तो 119 B H P six thousand six hundred R P M पे। एंड टॉर्क की मैं बात करूँ तो 145 एन एम तक का टॉर्क आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है। एंड वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video. अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, अदरवाइज़ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल दूंगा, तो वहाँ से आप कांटेक्ट भी कर सकते हो डायरेक्ट डीलरशिप पे। ये डीलरशिप आपकी ग्वालियर में है, शिवलिंग रोड पे है, तो बहुत अच्छी डील के लिए आप इससे कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you so much for watching this video.